नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का उत्रखंट पोस्ट पर उत्रखंट के पहाडों से निकल कर भारत माता की रक्षा के लिए सेना की वर्दी पहनने वाले जनरल विपिन सिंग रावत अब हमारे बीच नहीं है इस बीच एक बड़ी खबर मिली है कि CDS जनरल विपिन रावत और उनकी पतनी मधुली का रावत और 11 अन्य मृत्रिकु का पार्थिफ शरीर ले जा रही एम्बूलेंसों में से एक का एक्सिडेंट हो गया है बता दें कि गुरुवार सुबह ही मृत्रिकु का पार्थिफ शरीर वेलिंग्टन से मद्रास रेजिमेंटल सेंटर लाया गया था रेजिमेंटल सेंटर से इनके पार्थिफ शरीरों को सुलूर एयर बेस ले जा रहा था तब ही काफी लेव है शामिल एक एम्बूलेंस का संतुलन बिगड़ गया और वह अनियंत्रित होगर पहाड़ी से जाटकराई शुरुवाती जानकारी के मताबिक अभी तक इस हाथ से मैं किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है हाथ साम मदरास रिजिमेंटल सेंटर से सुलूर एयर बेस के रास्ते में मेट्टू पल्ले हम के पास हुआ है पार्थिफ शरीडों को सुलूर एयर बेस से आज शाम तक दिल्ली के लिए एर लिफ्ट किया जाएगा जाएगा